हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं Income Tax, आज से वापस स्टार्ट कर रहे हैं। इससे पहले हम कुछ चैप्टर्स कर चुके हैं Income Tax के, basic concept of income tax, residential status of income tax, income from salary, income from house property. Income from salary income का फर्स्ट हेड था, income from house property income का सेकंड हेड था। आज हम इनकम का थर्ड हेड स्टार्ट कर रहे हैं Income Tax का, वो है प्रॉफिट और गेन ऑफ बिजनेस और प्रोफेशन। यहाँ पर आपको दो चीज़ें दिखेगी, बिजनेस और प्रोफेशन। बिजनेस का मतलब व्यापार, प्रोफेशन का मतलब पैसा, आ, पैसा नहीं पैसा, ठीक है, ओके। बिजनेस में क्या होता है, प्रोडक्ट को परचेज और सेल किया जाता है। जैसे ये मार्कर है, इसको खरीदा और बेचना, ये बिजनेस के अंदर आता है। मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भी आ सकती है। प्रोफेशन में क्या होता है, सर्विसेज दी जाती है। जहां आप कहीं आप टीचर के पास जा रहे हो, वो आपको कोचिंग दे रहा है, तो वो एक आ, उसके बदले में वो फीस लेगा, तो आपने प्रोडक्ट नहीं दिया, उसने अपनी सर्विस दी। डॉक्टर के पास गए ट्रीटमेंट करवाने के लिए, तो डॉक्टर फीस लेगा और आपको सर्विस देगा, तो वो प्रोफेशन के अंदर आ गए। वकील हो गया जैसे, वो भी फीस लेता है और आपको कोई प्रोडक्ट नहीं देता है, आपको सर्विस देता है, जो उसके पास स्किल है वो देता है आपको, ठीक है, सेवाएं करता है आपकी। तो बिजनेस और प्रोफेशन में ये फ़र्क होता है। तो चाहे किसी का बिजनेस हो, व्यापार हो, चाहे किसी का प्रोफेशन हो, उससे उसको प्रॉफिट ज़रूर होगा, है ना। बिजनेस से प्रॉफिट बोलते हैं, उसे गेन बोल सकते हैं। तो प्रॉफिट जरूर जरूर होगा, तो उस प्रॉफिट के ऊपर Income Tax भी लगेगा, बिल्कुल लगेगा Income Tax, ठीक है, ओके। अब Income Tax लगेगा तो वो कैसे लगेगा और उसके क्या प्रोविजंस होंगे, वो सब हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर का जो चार्जिंग सेक्शन है वो है section number 28 of income tax act 1961, आयकर अधिनियम 1961 का की धारा 28, वो इसका चार्जिंग सेक्शन है। ओके, ठीक। अब इस चैप्टर में मैं सीधा प्रोविजंस के ऊपर जाऊं उससे पहले आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ें समझनी होगी। आ, जो दो चीज़ें हैं वो मैं अभी बताऊंगा, उसके बाद ही आगे आपको अच्छे से समझ में आएगा। इसमें क्या होता है, दो तरह के प्रॉफिट हमारे सामने देखने को मिलते हैं। एक होता है अकाउंटिंग प्रॉफिट, अकाउंटिंग प्रॉफिट जो हम अकाउंटिंग करते हैं ना, आपने जनरल एंट्री बनाना सीखा होगा अकाउंट्स के अंदर, फाइनेंशियल अकाउंट्स के अंदर, कॉर्पोरेट अकाउंट के अंदर, और उसमें हम क्या करते हैं, जनरल एंट्री करते हैं, लेज़र करते हैं, ट्रायल बैलेंस करते हैं, फिर उस ट्रायल बैलेंस की हेल्प से जो है हम फाइनल अकाउंट बनाते हैं, जिसमें हमारा ट्रेडिंग अकाउंट हो गया और मेन हमारा पीएनएल अकाउंट हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। और कंपनी है तो स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल बनाती है, इन दोनों की जगह क्या बनाती है, statement of PNL, statement of PNL. चाहे स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल बनाए, चाहे ट्रेडिंग अकाउंट बनाए, पीएनएल अकाउंट बनाए, इससे क्या निकल के आ जाता है, अकाउंटिंग प्रॉफिट निकल के आता है।
और ये जो अकाउंटिंग प्रॉफिट हम कैलकुलेट करते हैं, इसमें रूल्स एंड रेगुलेशन जो हम फॉलो, फॉलो करते हैं वो ICAI यानी कि institute of chartered accountant of India ने जो हमें अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इशू किए हैं, जिसको आजकल इंड एएस बोला जाता है, तो जो उन्होंने इंड एएस, अ, इशू किए हैं, इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, उनके हिसाब से हम अकाउंटिंग करते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होती हैं उनको पीएनएल में दिखाना होता है, कैपिटल एक्सपेंडिचर को बैलेंस शीट में। ऐसे ही कुछ बहुत सारे रूल्स, मतलब कौन सा खर्चा आप पीएनएल में दिखा सकते हैं, कौन सा नहीं दिखा सकते हैं, कौन सी इनकम दिखा सकते हैं, कौन सी नहीं दिखा सकते हैं, ये सब हमने यहाँ पर इंड एएस के हिसाब से पढ़ा होता है। आजकल आपने जितनी भी अकाउंटिंग करी वो सब इंड एएस के हिसाब से होती है, उसके हिसाब से हम अकाउंट प्रिपेयर कर लेते हैं और हमारे सामने क्या आ जाता है, अकाउंटिंग प्रॉफिट आता है। अब अकाउंटिंग प्रॉफिट यानी कि नेट प्रॉफिट आ गया आपके सामने, है ना। वो जो नेट प्रॉफिट आता है उसको ही बोलते हैं अकाउंटिंग प्रॉफिट, यानी कि आपने क्या कैलकुलेट कर लिया, एनपी, नेट प्रॉफिट। हाँ, अगर नेट लॉस आ गया तो, तो Income Tax लगने का सवाल ही नहीं है, है ना। इनकम कहाँ हुई, वो तो नेट लॉस हो गया ना, लॉस के ऊपर तो Income Tax लगता नहीं है। हाँ, नेट प्रॉफिट हो गया तो फिर तो उसके ऊपर Income Tax लगेगा, बिल्कुल लगेगा। तो वो जो Income Tax लगेगा क्या वो सीधा इस अकाउंटिंग प्रॉफिट वाले नेट प्रॉफिट पे लगेगा? तो इसका आंसर है जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। जो अकाउंटिंग करके हम प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं उसके ऊपर हमें सीधा, अ, जो है Income Tax नहीं लगाना है, हमें Income Tax के हिसाब से अलग से प्रॉफिट कैलकुलेट करना पड़ेगा, है ना। तो वो Income Tax के हिसाब से होगा, Income Tax जिस पे लगेगा ऐसा प्रॉफिट हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा। ओके, तो ऐसा क्या है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है? ये जो प्रॉफिट होता है ये इंड एएस वगैरह के हिसाब से होता है, और ये जो प्रॉफिट हम कैलकुलेट करेंगे ये करेंगे हम income tax act, income tax act आपको पहले ही बता रखा है कुछ लेक्चर के अंदर, 1961 Income Tax एक्ट 1961, आयकर अधिनियम 1961 के हिसाब से हम इसको कैलकुलेट करेंगे। सर दोनों में फ़र्क क्या है? दोनों में फ़र्क है, यहाँ पर प्रॉफिट कैलकुलेट करते टाइम कौन सा खर्चा हमें आ, लेस करना है सेल्स में से, कौन सा आ, इनकम में ऐड करना है, कौन सा खर्चा दिखाना है, कौन सा नहीं दिखाना है, वो सब इसके हिसाब से होता है। और यहाँ पर कौन सा खर्चा दिखाना है, कौन सा नहीं दिखाना, वो सब Income Tax एक्ट 1961 के हिसाब से होता है। तो इसके अंदर हम अभी यही पढ़ने वाले हैं कि कौन-कौन से एक्सपेंडिचर जो है वो अलाउड होते हैं, कौन-कौन से एक्सपेंडिचर जो है वो डिसअलाउड होते हैं। ये एक्सपेंसेस की बात हो गई कि कौन सा खर्चा जो है आप, आ, प्रॉफिट में से लेस कर सकते हैं, कौन सा खर्चा आप प्रॉफिट में से लेस नहीं कर सकते, ये Income Tax बताएगा, उसके हिसाब से नहीं। हाँ, इसके अलावा कौन सी इनकम जो है उसको आप अपने प्रॉफिट में जोड़ सकते हैं, उसको आप अपने प्रॉफिट में क्या कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं उस इनकम को। तो इनकम अलाउड कौन सी है, कौन सी इनकम आप नहीं ऐड कर सकते, कौन सी इनकम डिसअलाउड होती है, तो ये चार चीज़ें मेन हम यहाँ पर डिटेल के अंदर देखने वाले हैं। ओके, ठीक है, तो अब मैं जो आगे करूँगा वो आपको अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, तो इतना आप, आपको नोट करना है तो पॉज करके आप नोट कर सकते हैं, ये चीज़ें आपको एग्जाम में बहुत हेल्प करेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है, <clears throat> मैं आपको एक स्टेटमेंट बनाता हूं, statement of computation of, statement of computation of income tax या फिर income of business profession, Profession से। स्टेटमेंट शोइंग Income from Business और Profession और Profession। ठीक है, अब देखना, मैं सबसे पहले मान रहा हूं if, uh, <clears throat> trading account and P&L account और income and expenditure account, trading P&L या income and expenditure account given in question. आपको क्वेश्चन में क्या दे रखा होगा, आपको क्वेश्चन में क्या दे रखा होगा, आपको क्वेश्चन में दे रखा है ट्रेडिंग अकाउंट या पीएनएल अकाउंट। अब ट्रेडिंग और पीएनएल आपको क्वेश्चन में कब दे रखा होगा, जब आपका बिजनेस होगा। अगर बिजनेस है तो ट्रेडिंग एंड पीएनएल अकाउंट दे रखा होगा, लेकिन प्रोफेशन है तो, तो प्रोफेशनल जो पर्सन होता है वो अपना सरप्लस कैलकुलेट करने के लिए कौन सा अकाउंट बनाता है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाता है वो। ओके, आपने एनपीओ देखा होगा, अकाउंटिंग करी होगी नॉन फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन की, है ना, तो वो भी प्रोफेशन होता था एक तरीके का। <clears throat> ठीक है, अब अगर आपका बिजनेस है तो ट्रेडिंग पीएनएल आपको दे रखा होगा, वरना प्रोफेशन है तो ये दे रखा होगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। अब इन दोनों में से कोई एक चीज दे रखी होगी आपको गिवन इन क्वेश्चन। अब आपको क्या करना है, देखिए आपको उसमें दे रखा होगा, ये जो ट्रेडिंग और पीएनएल और इनकम एंड एक्सपेंडिचर है ये किसके हिसाब से दे रखे होंगे, अकाउंटिंग, ये अकाउंटिंग इनकम है या अकाउंटिंग प्रॉफिट आपको दे रखा होगा। ठीक है, आपको क्या करना है, वो अकाउंटिंग प्रॉफिट ले लेना है। अब ध्यान से समझना है आप जो मैं बताने वाला हूं, आपको क्या करना है, वो अकाउंटिंग वाला प्रॉफिट ले लेना है। ठीक है, अकाउंटिंग जो प्रॉफिट दे रखा होगा, जिसको मैं नेट प्रॉफिट बोल देता हूं, नेट प्रॉफिट, या इस तरीके से लिख सकते हैं net profit as per accounting. Accounting की, अकाउंटिंग के हिसाब से जो है आपको नेट प्रॉफिट दे रखा है, वो आपको ले लेना है इधर, ठीक है। ये आपने नेट प्रॉफिट ले लिया। अब इसमें आपको क्या करना है, इस नेट प्रॉफिट में कुछ चीज़ें ऐड करनी है और कुछ लेस करनी है, लेकिन इसको रटना नहीं है, इसको लॉजिक लगा के लेस करना और ऐड करना है। अब लॉजिक लगा के कैसे लेस करना और ऐड करना, देखिए ये नेट प्रॉफिट हमने अकाउंटिंग के हिसाब से निकालना है, तो बहुत सारे खर्चे हमने लेस कर दिए थे, तभी ये प्रॉफिट आया होगा। बट Income Tax बोलता है कि भैया आपने ये वाला खर्चा लेस नहीं करना था, तो अब हम क्या करेंगे, हमको अगर Income Tax के हिसाब से चलना है तो हम क्या करेंगे, क्योंकि Income Tax बोल रहा है जो आपने फॉर एग्जाम्पल के लिए कोई खर्चा ले लेता हूं कि जो आपने ये खर्चा दिखाया है इसको आपको लेस नहीं करना चाहिए था, Income Tax इसको अलाउड नहीं करता है, तो हम क्या करेंगे, उस खर्चे को वापस ऐड कर देंगे। तो यहां क्या होगा, जितने भी Income Tax के हिसाब से डिसअलाउड एक्सपेंसेस हैं उसको हम ऐड करेंगे। डिसअलाउड एक्सपेंसेस को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। ऐड क्यों करेंगे, क्योंकि आपने लेस कर दिया है। कहां पर, अकाउंटिंग प्रॉफिट कैलकुलेट करते टाइम। Income Tax बोलता है कि आपको लेस नहीं करना चाहिए था, वो प्रॉफिट आपको, वो खर्चा आप नहीं दिखा सकते। आपने अकाउंटिंग प्रॉफिट कैलकुलेट करते टाइम जैसे ही खर्चा लेस किया आपका प्रॉफिट कम हो गया। Income Tax बोल रहा है भैया आपने प्रॉफिट कम क्यों किया, ये वाला खर्चा तो लेस करना ही नहीं था। तो उसको सुधारने के लिए क्या करेंगे हम, Income Tax के हिसाब से प्रॉफिट निकालने के लिए क्या करेंगे, जो हमारा प्रॉफिट कम हुआ है उस खर्चे की वजह से वो हम क्या कर देंगे, वापस ऐड कर देंगे। तो जितने भी डिसअलाउड एक्सपेंसेस होते हैं उसको ऐड कर देना है, ओके। और ऐसा खर्चा जो अलाउ था, है ना, पहले इसको पूरा कंप्लीट कर देता हूं। Disallowed expenses credited, sorry debited in P and L account, ऐसा खर्चा तो आपने पीएनएल अकाउंट में डेबिट कर दिया, मतलब पीएनएल अकाउंट में आपने दिखा दिया उस खर्चे को, नहीं दिखाना था, उससे क्या हुआ, नेट प्रॉफिट कम हुआ, तो नहीं दिखाना है तो वापस ऐड कर दो, ओके, इफेक्ट खत्म। अच्छा, ऐसा खर्चा जो पीएनएल में दिखाना था पर आपने दिखाया नहीं, Income Tax के हिसाब से उस खर्चा अलाउ था, आप उसको प्रॉफिट में से कम कर सकते थे, आपने नहीं किया, तो अब कर दो भैया, लेस अब कर दो। तो allowed expenses, allowed expense not debited in P N L account. ऐसा एक्सपेंस जो अलाउड था उस खर्चे को दिखा सकते थे, आपने नहीं दिखाया, अब दिखा दो, उसको लेस कर दो, तो प्रॉफिट कम हो जाएगा क्योंकि ऊपर हमने प्रॉफिट ले रखा है। ये तो हो गया आपके एक्सपेंसेस के बारे में। अब मैं बताता हूं आपको इनकम के बारे में। ऐसी इनकम, इनकम हम कहां दिखाते हैं? पीएनएल अकाउंट के क्रेडिट साइड में, ओके। और इनकम अगर वहां दिखाते हैं तो उससे हमारा प्रॉफिट इंक्रीज होगा, क्योंकि इनकम बढ़ेगी तो प्रॉफिट भी बढ़ेगा। अब Income Tax बोल रहा है कि ये डिसअलाउड इनकम थी जो आपने दिखा रखी है क्रेडिट साइड में पीएनएल अकाउंट के, और इनकम वो जो दिखा रखी है वो नहीं दिखानी थी Income Tax के हिसाब से, लेकिन आपने तो दिखा दी, तो दिखाने की वजह से प्रॉफिट क्या हो गया आपका, बढ़ गया, क्योंकि इनकम बढ़ाई तो प्रॉफिट भी बढ़ गया। Income Tax बोल रहा है नहीं करना था, तो अब क्या करें सुधारने के लिए, जो इनकम अलाउड नहीं थी, जिसको हम डिसअलाउड इनकम बोलते हैं, उसको वापस हटा दो। तो यहां करेंगे हम disallowed income, disallowed income credited in P and L account या टू पीएनएल अकाउंट। ऐसी इनकम जो आपने क्रेडिट कर रखी है पीएनएल अकाउंट में, नहीं करना था, उसकी वजह से प्रॉफिट बढ़ चुका है, तो अब क्या करें, प्रॉफिट कम कर दो, तो वो कर दिया, ठीक। ऐसी इनकम जो आपने पीएनएल अकाउंट के क्रेडिट साइड में नहीं लिखी, जबकि लिखनी चाहिए थी, अगर लिख देते तो प्रॉफिट बढ़ता ना, पर आपने लिखी नहीं, तो अब क्या करें, अब बढ़ा दो प्रॉफिट। तो add allowed income, allowed income not credited to या इन पीएनएल अकाउंट। तो ये दोनों चीजें हो जाएगी ऐड, फिर जो अमाउंट आएगा उसमें ये दोनों चीजें हो जाएगी लेस। तो अगर इसको रट्टे मारोगे कि क्या ऐड होगा क्या लेस होगा तो मेरे हिसाब से सही नहीं है। हाँ, जो मैंने आपको बताया है अगर उसको फॉलो करोगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। ओके, इससे होगा क्या, इससे आपकी टैक्सेबल इनकम निकल के आ जाएगी। Taxable income from business and profession, और इसके ऊपर टैक्स लगेगा। ये इनकम कैसे होगी, Income Tax एक्ट के हिसाब से, और ये प्रॉफिट कैसा था, अकाउंटिंग के हिसाब से। तो अकाउंटिंग वाले को प्रॉफिट को हम Income Tax वाले प्रॉफिट में कन्वर्ट कर दिया, इसके ऊपर टैक्स लगाना पड़ेगा। ओके, बट अब हम इस चैप्टर में आगे क्या करेंगे, <clears throat> sorry, इसमें हम ये पता करेंगे कौन-कौन से खर्चे जो है वो डिसअलाउड है जो हमें ऐड करने हैं, कौन-कौन से खर्चे अलाउड हैं अगर वो पहले से लेस कर दिए तो नो प्रॉब्लम, नहीं किए हैं तो अब कर देंगे, ठीक। कौन कौन सी इनकम है जो डिसअलाउड है और आपने नहीं उस इनकम को लेना है, अगर पहले ले लिए तो हटा देंगे, नहीं लिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। कौन सी इनकम है जो अलाउड है, मतलब आपको क्रेडिट में दिखानी थी, आप प्रॉफिट उससे बढ़ा सकते हैं, अगर आपने बढ़ा दिया तो ओके, नहीं बढ़ाया तो आप बढ़ा देंगे। तो कौन से डिसअलाउड एक्सपेंसेस होते हैं, कौन से अलाउड होते हैं, कौन सी डिसअलाउड इनकम होती है, कौन सी डिसअलाउड होती है और कौन सी अलाउड होती है, ये सब चारों चीज़ें हम डिटेल में आगे आने वाले लेक्चर्स के अंदर पढ़ने वाले हैं विथ सेक्शन। तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये। अब आप ऐसे स्टूडेंट्स जो बोलते हैं सर आप रेगुलर वीडियो डालते थे हो लेकिन बीच में कई कई बार आप रुक जाते हो, तो देखो बेटा मैंने अभी Income Tax बीच में इसलिए डिसकंटिन्यू कर, कर दिया था क्योंकि मैं वीडियो डाल रहा था और व्यू ही नहीं आ रहे थे। शुरू में मैंने कुछ दस पंद्रह लेक्चर डाले थे, उस पर अच्छे व्यू आ गए थे, फिर ये दीपावली वगैरह कुछ आ गई, बच्चे थोड़े इधर उधर हो गए और व्यू ही नहीं आ रहे थे, तो फिर मैंने उसको स्टॉप कर दिया। अभी जैसे आप लोगों के कमेंट आए तो मैंने वापस स्टार्ट कर दिया। तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि मैं कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं, क्या मैं Income Tax चलाऊं, मैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग चलाऊं, मैं कॉस्ट चलाऊं, मैं कॉर्पोरेट चलाऊं, किसके लेक्चर्स अभी रिसेंट में डालूं, वो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। जब आप कमेंट करते हैं, डिमांड करते हैं, तो उस हिसाब से हम चलते हैं, या फिर जिन वीडियो जो वीडियो डाला उस पर अच्छे व्यू आ रहे हैं फिर हम उनको आगे कंटिन्यू करते हैं, क्योंकि उन बच्चे उन वीडियो को देखने के इंटरेस्टेड होते हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है, मेरे पे नहीं करता है। अगर आप चाहते हो कि Income Tax कंटिन्यू चले, मैं कर, चला दूंगा, ठीक है, बट इसके लिए आपको उसको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, उसको पूरा देखना पड़ेगा। आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं, उस व्यू बढ़ा सकते हैं, उससे और बच्चों की हेल्प भी होगी और मैं भी, मुझे भी मोटिवेट मोटिवेशन मिलेगा ना कि चलो यार ये बच्चे की हेल्प इन वीडियो से काफ़ी हो रही है, तो इस सब्जेक्ट को कंटिन्यू करते हैं। I hope मैं क्या कहना चाहता हूँ वो आप समझ गए होंगे। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। कमेंट ज़रूर कीजिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much, bye bye.